कोरोना के प्रादुर्भाव के कारण सभी शिक्षण संस्थाएं बंद हैं, फिर भी आप लोग के अध्ययन अध्यापन की व्यवस्था की गई है। बृहन्मुंबई महानगरपालिका ने वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर के माध्यम से आप लोगों की ऑनलाइन क्लासेस चालू रखी हैं। मैं आपकी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की मार्गदर्शिका गीता विजय त्रिपाठी। कक्षा आठवीं, विषय हिंदी, मार्गदर्शिका हैं श्रीमती गीता त्रिपाठी। शब्दकोश, इस पाठ के रचयिता हैं डॉक्टर सरोज प्रकाश। सरोज जी का जन्म उन्नीस सौ सैंतालीस में एटा, उत्तर प्रदेश में हुआ। लेखिका डॉक्टर सरोज प्रकाश जी ने कॉलेज में अध्यापन कार्य किया है। साथ ही साथ आप एक स्थापित लेखिका हैं। आपके अनेक लेख पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हुए हैं। आपकी प्रमुख कृतियां हैं स्त्री पुरुष के बदलते संबंध और मोहन राकेश का कृतित्व। प्रस्तुत पाठ में लेखिका ने शब्दकोश को किस तरह देखा जाए, उसमें शब्दों के अर्थ कैसे ढूंढे, इस बारे में विस्तृत जानकारी दी है। बच्चों, बहुत बार ऐसा होता है कि किसी पुस्तक को पढ़ते समय हमें कोई ऐसा शब्द ध्यान में आता है जिसका अर्थ हम समझ नहीं पाते, तो ऐसे सब समय में हमें उस शब्द का अर्थ जानने के लिए शब्दकोश की मदद लेनी होती है। इस पाठ में लेखिका ने नाटिका के द्वारा यही दर्शाने का प्रयास किया है कि शब्दों को अर्थ कैसे जानना है, शब्दकोश का कैसे उपयोग करना है तथा शब्दकोश का क्या महत्व है। प्रस्तुत पाठ में शब्दकोश के उपयोग की जानकारी दी गई है। इसमें यह भी बताया गया है कि शब्दकोश का उपयोग करने के लिए वर्णमाला और बारह खड़ी के क्रम का होना आवश्यक है। सलील और नीलिमा दोनों अध्ययन करते हुए बैठे हैं। सलील परेशान हो जाता है, बार बार पुस्तक को उलटता पलटता है। नीलिमा, क्या बात है सलील, परेशान क्यों हो? यहाँ इस पाठ में यह बताने का प्रयास किया गया है कि शब्दकोश का उपयोग कैसे किया जाए तथा यह सबसे आवश्यक है कि शब्दकोश में किसी शब्द को ढूंढने के लिए हमें वर्णमाला के क्रम तथा बारह खड़ी इसका अच्छे से ज्ञान होना जरूरी है। इस नाटिका में बताया गया है कि नीलिमा और सलील दोनों अध्ययन कर रहे हैं और सलील कुछ परेशान दिखाई दे रहा है। तब नीलिमा उसे प्रश्न पूछती है कि क्या बात है, तुम परेशान क्यों दिखाई दे रहे हो?
सलील, परेशानी की ही बात है। देखो, मैं इस किताब को ग्रंथालय से लाया। बड़ी ज्ञानवर्धक और मनोरंजक पुस्तक है, परंतु दो शब्द ऐसे आए हैं जिनका अर्थ ही मुझे नहीं मालूम। नीलिमा, कौन से दो शब्द? सलील, एक शब्द है अभियान और एक है सुरसरी। नीलिमा सोचते हुए, सच बताऊं, मैं भी इनका अर्थ नहीं जानती। सलील, पर इनके अर्थ तो जानना जरूरी है। यहाँ पर इस नाटिका में दोनों भाई बहन बात कर रहे हैं कि सलील एक पुस्तक लाया है ग्रंथालय से और वह पुस्तक बहुत ही ज्ञानवर्धक और मनोरंजक है, परंतु दो शब्दों के अर्थ उसे समझ नहीं आ रहे हैं, जिसके कारण वह अपनी पुस्तक में आगे नहीं बढ़ पा रहा है। वह नीलिमा से अपनी परेशानी बताता है कि उसे अभियान और सुरसरी इन दो शब्दों के अर्थ नहीं समझ में आ रहे हैं। नीलिमा कहती है इन दोनों शब्दों के अर्थ तो वह भी नहीं जानती, लेकिन दोनों बच्चों को ये जिज्ञासा है कि इन शब्दों का अर्थ जानना बहुत ज़रूरी है। नीलिमा, ऐसा करते हैं कि पड़ोस में जो पत्रकार रामदास जी रहते हैं उनके यहाँ चलते हैं, वे ज़रूर हमारी सहायता करेंगे। नीलिमा और सलील रामदास के घर पहुँचते हैं। सलील नीलिमा, नमस्ते चाचा जी। रामदास, अरे सलील, नीलिमा आओ बेटे आओ, कहो क्या बात है। सलील भीतर आते हुए, चाचा जी हम आपको थोड़ी सी तकलीफ़ देने आए हैं। यहाँ पर दोनों बच्चे उस शब्द का अर्थ जानने के लिए उनके पड़ोस में एक पत्रकार रहते हैं, श्री रामदास जी, उनसे सहायता लेने की सोचते हैं। वे दोनों उनके घर जाते हैं और उन्हें सबसे पहले अभिवादन करते हैं, उन्हें नमस्कार करते हैं और उनसे कहते हैं कि हम आपको कुछ तकलीफ़ देने आए हैं। सलील भीतर आते हुए, चाचा जी हम आपको थोड़ी सी तकलीफ़ देने आए हैं। बात यह है कि आज मैं एक बड़ी अच्छी पुस्तक पढ़ रहा था, उसमें कुछ शब्दों के अर्थ समझ में नहीं आ रहे हैं, इसीलिए सोचा आपसे पूछ ले। रामदास, अरे बेटे यह तो अच्छी बात है, शब्दों के अर्थ जान लेने से भाषा संपन्न बनती है। वैसे भी कहते हैं कि बूंद बूंद से सागर बनता है। नीलिमा सलील से, इन्हें वे शब्द बताओ ना। सलील और नीलिमा रामदास जी के घर आते हैं और उनसे कहते हैं कि वे एक ग्रंथालय से पुस्तक लाए हैं जो बहुत अच्छी पुस्तक है, ज्ञानवर्धक है, परंतु उसके कुछ शब्दों के अर्थ वे समझ नहीं पा रहे हैं। रामदास जी कहते हैं कि बहुत अच्छी बात है कि आप लोग का मन वाचन में लग रहा है, क्योंकि शब्दों के अर्थ जानने से भाषा संपन्न होती है। हम नए नए शब्दों के अर्थ जानते हैं। जिस तरह बूंद बूंद से सागर भरता है, उसी तरह एक एक शब्दों के अर्थ जानने से भाषा समृद्ध होती है।
रामदास, तुम्हारे उन शब्दों का अर्थ मैं बता पाऊँ या नहीं, यह दूसरी बात है, पर ऐसा करता हूँ कि तुम्हें शब्दकोश दे देता हूँ, उसमें अर्थ देख लो। सलील और नीलिमा आश्चर्य से, शब्दकोश? रामदास, हाँ क्यों, तुम्हें शब्दकोश नहीं मालूम? सलील, नहीं। रामदास शब्दकोश उन्हें देते हुए, यह देखो, यह शब्दकोश है। बच्चों, यहाँ रामदास जी कहते हैं कि मैं तुम्हारे कठिन शब्दों का अर्थ शायद बता पाऊँ या ना बता पाऊँ, यह अलग बात है, लेकिन आज मैं आप लोगों को एक नई बात सिखाना चाहता हूँ कि शब्दकोश में आप अपने मन चाहे शब्द का अर्थ ढूंढ सके। दोनों बच्चे आश्चर्यचकित हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने अब तक शब्दकोश का परिचय ही प्राप्त नहीं किया था। तब रामदास जी उन्हें शब्दकोश देते हैं और शब्दकोश के बारे में जानकारी भी देते हैं। सलील पन्ने पलट रहा है, नीलिमा झांक कर देख रही है। रामदास, इसमें करीब डेढ़ लाख शब्द हैं, कुछ शब्दकोश कम या अधिक शब्दों के भी होते हैं। सलील, पर चाचा जी, इन डेढ़ लाख शब्दों में से अपने शब्द कैसे ढूंढे? क्या इन दो शब्दों के लिए मुझे ये पूरी मोटी पुस्तक पढ़नी पड़ेगी? रामदास हंसते हुए, नहीं बेटे नहीं, शब्द ढूंढना बहुत आसान है। अब मुझे बताओ, तुम्हें पूरी बारह खड़ी आती है ना? यहाँ पर बच्चे रामदास जी से प्रश्न करते हैं कि क्या उन्हें अपने शब्दों के अर्थ जानने के लिए पूरी पुस्तकों को खंगालना पड़ेगा, पूरी इतनी मोटी पुस्तक पढ़नी पड़ेगी? क्योंकि रामदास जी ने तो कहा है कि इसमें करीब डेढ़ लाख शब्द हैं। इतने शब्दों को सुनते ही सलील और नीलिमा डर गए हैं। तब रामदास जी हंसते हुए कहते हैं कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। उन्हें वे पूछते हैं कि क्या आप तुम दोनों को बारह खड़ी याद है? नीलिमा, चाचा जी आप क्या हमारा मजाक उड़ा रहे हैं? बारह खड़ी तो हमने पहली कक्षा में सीखी थी। रामदास, नहीं नीलिमा, मेरी बात तो समझो। शब्दकोश देखने के लिए वर्णमाला का क्रम और बारह खड़ी अच्छी तरह याद होनी चाहिए, क्योंकि इसमें इसी क्रम से शब्द लिखे होते हैं। उदाहरण के लिए अ से शुरू होने वाला शब्द, आ से शुरू होने वाला शब्द। यहाँ पर नीलिमा कहती है कि हमने तो पहली कक्षा में बारह खड़ी सीखी थी। तब रामदास जी कहते हैं कि शब्दकोश में शब्द देखने का, शब्द ढूंढने का एक नियम है। इसमें जिस तरह वर्णमाला और बारह खड़ी में वर्ण आए रहते हैं क्रम से, उसी क्रम से शब्दकोश में भी दिए हुए रहते हैं, ताकि किसी भी शब्द का क्रम ढूंढने में आसानी हो।
रामदास जी, नहीं नीलिमा, मेरी बात तो समझो। शब्दकोश देखने के लिए वर्णमाला का क्रम और बारह खड़ी अच्छी तरह याद होनी चाहिए, क्योंकि इसमें इसी क्रम से शब्द दिए जाते हैं। उदाहरण के लिए अ से शुरू होने वाले शब्द आ से शुरू होने वाले शब्दों से पहले आते हैं। इसीलिए मैंने कहा कि वर्णमाला का क्रम और बारह खड़ी का ज्ञान पक्का होना चाहिए। अब यदि मैं कहूँ कि आविष्कार शब्द का अर्थ ढूंढो तो तुम कैसे ढूंढोगे? यहाँ पर रामदास जी उन्हें बताते हैं कि वर्णमाला में वर्णमाला में जैसे क्रम से शब्द आते हैं, शब्दकोश में उसी क्रम से शब्द दिए रहते हैं। जैसे अ से शुरू होने वाले शब्द पहले आएंगे, आ से शुरू होने वाले शब्द बाद में आएंगे। अब वे आविष्कार इस शब्द को शब्दकोश में कैसे ढूंढा जाए, इसके बारे में समझा रहे हैं। बच्चों, यहाँ पाठ का मैंने एक भाग आप लोगों को समझा दिया है कि किस तरह शब्दकोश का उपयोग करना है, किस तरह शब्दकोश में शब्द को ढूंढना है। यह रामदास जी बच्चों को बताने वाले हैं, समझाने वाले हैं। तो पाठ के इस भाग में जितने कठिन शब्द आए हैं उनका अर्थ हम जान लेते हैं। ग्रंथालय अर्थात पुस्तकालय, ज्ञानवर्धक ज्ञान को बढ़ाने वाला, मनोरंजक मन को प्रसन्न करने वाली, अभियान मुहिम, सुरसरी गंगा। यहाँ पर आपने देखा कि जो दो शब्दों के बच्चे अर्थ ढूंढने जा रहे हैं उनके बारे में भी यहाँ जानकारी दे दी है। अभियान अर्थात मुहिम और सुरसरी यानी गंगा। संपन्न समृद्ध। चलिए कठिन शब्द तो हमने देख लिया, अब हम पाठ पर आधारित आकृति पूर्ण करते हैं। सलील और नीलिमा इन शब्दों के अर्थ ढूंढ रहे थे। बच्चों, अगर इस नाटिका को आपने ध्यान से सुना है और पाठ को आप ध्यान से पढ़ चुके हैं तो इन शब्दों का अर्थ ढूंढना आपके लिए कठिन नहीं है। अभियान और सुरसरी। उत्तर लिखिए। शब्दों के अर्थ जान लेने से क्या लाभ होता है? शब्दों के अर्थ जान लेने से भाषा समृद्ध बनती है। बच्चों, अब आपके मन में एक प्रश्न जरूर उठा होगा कि भाषा कैसे समृद्ध बन सकती है शब्दों के अर्थ जानने से? बिल्कुल बनती है, क्योंकि जिस तरह बूंद बूंद से सागर भरता है, उसी तरह भाषा के एक एक शब्दों को जान लेने से हम उस भाषा के ज़्यादा से ज़्यादा शब्दों को जान लेंगे और हम जितने ज़्यादा शब्दों को जानेंगे उतनी ही भाषा हमारी समृद्ध बनती जाएगी।
अपनी बात को पुष्ट करने के लिए रामदास ने कौन सा मुहावरा बताया? अपनी बात को पुष्ट करने के लिए रामदास ने यह मुहावरा सुनाया कि बूंद बूंद से सागर बनता है। ग्रंथालय से पुस्तक लेकर कौन आया? ग्रंथालय से पुस्तक लेकर सलील आया था। सलील के अनुसार पुस्तक की क्या विशेषता है? सलील के अनुसार पुस्तक बड़ी ज्ञानवर्धक तथा मनोरंजक है। बच्चों, यहाँ पर ये छोटे छोटे प्रश्न इसलिए दिए गए हैं ताकि आप यह समझ सको कि जब हम कोई भी पाठ पढ़ते हैं तो उस पाठ को पढ़ते समय हमें ध्यान से एकदम आकलन पूर्वक पाठ पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि पाठ के सिर्फ शब्दों को हमने बोल दिया और पाठ पढ़ के हो गया। पाठ पढ़ने का अर्थ होता है उसे समझ कर पढ़ना, और यदि आप किसी भी पाठ को समझ कर पढ़ोगे तो उसमें जो छोटे छोटे प्रश्न आते हैं उनका उत्तर आप आसानी से दे सकोगे। कारण लिखो। सलील और नीलिमा रामदास के पास गए। सलील और नीलिमा रामदास के पास कुछ शब्दों के अर्थ ढूंढने गए। वर्णमाला क्रम और बारह खड़ी का ज्ञान होना आवश्यक है। शब्दकोश का उपयोग करने के लिए वर्णमाला और बारह खड़ी के क्रम का ज्ञान होना आवश्यक है। यह आवश्यकता इसलिए है क्योंकि शब्दकोश में जिस तरह वर्णमाला में अक्षर एक के बाद एक आते हैं और बारह खड़ी में जिस तरह उनकी मात्राओं का क्रम बढ़ता है, उसी तरह शब्दकोश में भी उसी क्रम में शब्द दिए होते हैं। संजाल पूर्ण कीजिए। संकेत शब्दों के संक्षिप्त रूप का विस्तृत वर्णन। वी अर्थात विशेषण, स्त्री स्त्रीलिंग, पु पुल्लिंग, स संस्कृत। बच्चों, ग्रंथालय जब हम लोग ग्रंथालय से कोई पुस्तक निकालते हैं तो उनके जो शब्दों के अर्थ है बहुत बार हम शब्दकोश में देखते हैं। तो शब्दकोश को देखते समय आपको बहुत बार जैसे लाल अक्षर में जो, लाल रंग में जो ये अक्षर दिए हैं, जैसे वी, उसके बाद बिंदी दी हुई रहती है, स्त्री, पु, स, तो इन अक्षरों का क्या अर्थ होता है ये यहाँ पर दिया हुआ है। ये संकेत रूप अक्षर होते हैं। वी अर्थात विशेषण, स्त्री यानी स्त्रीलिंग के शब्द, पु यानी पुल्लिंग के शब्द, स यानी संस्कृत से भा, हिंदी भाषा में आए हुए शब्द। तो इन संकेतों को जान जान लेना और उसके हिसाब से शब्दों के बारे में ज्ञान अपना प्राप्त करना बहुत आवश्यक होता है। इससे हमारे ज्ञान में वृद्धि होती है।
टिप्पणी लिखो। पड़ोसी। पड़ोस में रहने वाले वालों को पड़ोसी कहा जाता है। पड़ोसी हमारे सुख दुख के पहले साथी होते हैं। कभी भी अगर हमारे ऊपर दुख सुख पड़े तो बहुत बार हमारे रिश्तेदारों को आने में समय लगता है, परंतु हमारे पड़ोसी हमारे सबसे निकट के हमारे मित्र, रिश्तेदार सभी कुछ होते हैं। रामदास। रामदास जी सलील और नीलिमा के पड़ोसी थे। वे एक पत्रकार थे। उन्होंने नीलिमा तथा सलील को शब्दकोश देकर शब्दकोश से शब्दों के अर्थ ढूँढने का तरीका भी बताया। बच्चों, इस पाठ में रामदास जी एक पत्रकार के रूप में हैं और उन्होंने सलीम और नीलिमा को ना अपना शब्दकोश दिया, ना मतलब बल्कि उन्होंने शब्दकोश के अर्थ कैसे देखना है यह भी सिखाया। शब्दकोश दे के वो उन्होंने छुट्टी नहीं पाई कि लो शब्दकोश आप खुद ढूंढो, बल्कि उन्होंने उन बच्चों को समझाया कि शब्दकोश का उपयोग कैसे करना है। नीलिमा और सलील। नीलिमा और सलील विद्यार्थी हैं। उन दोनों को कुछ शब्दों के अर्थ जानने थे, इसीलिए वे दोनों अपने पड़ोसी रामदास जी के पास उन शब्दों का अर्थ जानने के लिए गए। इस पाठ में नीलिमा और सलील दोनों भाई बहन अध्ययन कर रहे हैं। उन्हें कुछ शब्दों के अर्थ कठिन लगे, तब उन्होंने अपने पड़ोसी रामदास जी के पास जाकर उन शब्दों का अर्थ जानने का प्रयास किया। बच्चों, इस पाठ के इस भाग द्वारा आपने यह जाना कि शब्दों का अर्थ जानने के लिए हम शब्दकोश का उपयोग किस प्रकार कर सकते हैं। शब्दकोश में किसी भी शब्द को जानना कितना आसान होता है और कितना रोचक होता है। इस पाठ में लेखिका हमें यही समझाना चाह रही हैं कि शब्दकोश का उपयोग किस तरह करना चाहिए। आशा करती हूँ कि आपको पाठ का ये भाग अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अगले भाग में हम देखेंगे कि शब्दकोश के और क्या-क्या महत्व हैं। बच्चों, एक बार वीडियो देखने के बाद कभी-कभी कुछ अंश समझ में नहीं आते, इसीलिए आप वीडियो को बार-बार देखिए। और अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।